इब्रानियों के नाम पत्तरी दसवा अध्याय क्योंकि विवस्था जिसमें आने वाली अच्छी वस्तों का प्रतिविम्भ है पर उनका असली स्वरूप नहीं इसलिए उन एक ही प्रकार के बलेदानों के द्वारा जो प्रतिवर्ष अच्छूक चढ़ाय जाते हैं पास आने वालों को कदापी सिध नहीं कर सकती नहीं तो उनका चढ़ाना बंद क्यों न हो जाता इसलिए कि जब सेवा करने वाले एक ही बार शुध हो जाते तो फिर उन का विवेक उन्हें पापी न ठहराता परंतो उनके द्वारा प्रतिवर्ष पापों का स्मरण हुआ करता है क्योंकि अन होना है कि बैलों और बकरों का लोहु पापों को दूर करे इसी कारण वह जगत में आते समय कहता है कि बलिदान और भेट तूने न चाही पर मेरे मेरे विश्य में लिखा हुआ है ताकि हे परमेश्वर तेरी इच्छा पूरी करूं उपर तो वह कहता है कि ना तूने बलिदान और भेट और होम बलियों और पाप बलियों को चाहा और ना उन से प्रसंद हुआ यद्यपी ये बलिदान तो व्यवस्था के अनुसार उसी इच्छा से हम इश्य मसी की देह के एक ही बार बलिदान चढ़ाये जाने के दौरा पवित्र किये गए हैं और हर एक याज़क तो खळडे होकर प्रति दिन सेवा करता है और एक ही प्रकार के बलिदान को जो पापों को कभी भी दूर नहीं कर सकते बार बार चढ़ाता पर यह व्यक्ति तो पापों के बदले एक ही बलिदान सरवदा के लिए चढ़ा कर परमेश्वर के दहिने जा बैठा और उसी समय से इसकी बाट जो रहा है कि उसके बैरी उसके पाउं के नीचे की पिड़ी बने क्योंकि उसने एक ही चढ़ावे के दौरा उनहें जो पवित्र किये जाते हैं सरवदा के लिए सिध्ध कर दिया है और पवित्र आत्मा भी हमें यही गवाहि देता है क्योंकि उसने पहले कहा था कि प्रभू कहता है कि जो वाचा मैं उन दिनों के बाद उन से बांधूँगा वह यह है कि मैं अपनी विवस्थाओं को उनके हिर्दे पर लिखूंगा और मैं उनके विवेक में डालूंगा फिर वह यह कहता है कि मैं उनके पापों को और उनके अधर्म के कामों को फिर कभी स्मरण ना करूंगा और जब इनकी क्षमा हो गई है तो फिर पाप का बलिदान नहीं रहा। और देह को शुद्ध जल से धुलवा कर परमेश्वर के समीप जाएं और अपनी आशा के अंगिकार को द्रड़ता से थामे रहें क्योंकि जिसने प्रतिग्या किया है वह सच्चा है और प्रेम और भले कामों में उसकाने के लिए एक दूसरे की चिंता किया करें और एक दूस और भी अधिक यह किया करो क्योंकि सच्चाई की पहिचान प्राप्त करने के बाद यदि हम जान बुझ कर पाप करते रहें तो पापों के लिए फिर कोई बलदान बाकी नहीं हाँ दंड का एक भयानक बाट जोहना और आग का ज्वलन बाकी है जो विरोधियों को भस्म कर जबकि मूसा की विवस्था का न मानने वाला दो या तीन जनों की गवाही पर बिना दया के मार डाला जाता है तो सोच लो कि वह कितने और भी भारी दंड के योग्य ठहरेगा जिसने परमेश्वर के पुत्र को पाउं से रौंदा और वाचा के लोहु को जिसके द्वारा वह पवित्र ठहराया गया था अपवित्र जाना है और अनुग्रह की आत्मा का अपमान किया क्योंकि हम उसे जानते हैं जिसने कहा कि पल्टा लेना मेरा काम है मैं ही बदला दूंगा और फिर यह है कि प्रभू अपने लोगों का न्याय करेगा जीवते परमेश्वर के निंदा और कलेश सहते हुए तमाशा बने और कुछ यों कि तुम उनके साजी हुए जिनकी दुरदर्शा की जाती थी क्योंकि तुम क्यादियों के दुख में भी दुखी हुए और अपनी संपत्ती भी आनंद से लुटने दी यह जानकर कि तुम्हारे पास एक और भी उत ताकि परमेश्वर की इक्षा को पूरी करके तुम प्रतिग्या का फल पाओ क्योंकि अब बहुत ही थोड़ा समय रह गया है जबकि आने वाला आएगा और देर न करेगा और मेरा धर्मी जन विश्वास से जीवित रहेगा और यदि वे पीछे हट जाए तो मेरा मन उससे प्रसन ना होगा पर हम हटने वाले नहीं कि नाश हो जाएं पर विश्वास करने वाले हैं कि प्राणों को बचाएं